हेलो दोस्तों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं center of gravity के बारे में कि center of gravity होता ही क्या है एक्चुअल में। तो बड़े ही आराम से समझ आ जाएगा, डोंट वरी। तो हम पहले तो ये समझते हैं मेरे भाई कि center of gravity को हम किस तरह से देखें, क्योंकि हमारा नजरिया कुछ और होना चाहिए देखने के लिए। नजरिया ये होना चाहिए कि पहले तो अर्थ को समझो कि अर्थ की ग्रेविटी किस तरह से काम करती है। ये हमारी प्यारी सी अर्थ है और इस अर्थ पे मैंने पहले भी डिस्कस करा हुआ है, अगर नहीं ये वीडियो देखी तो ये देख लेना कि मास और वेट में डिफरेंस क्या है, gear institute, तो ये लिख देना साथ, मास वर्सेस वेट और gear institute लिख देना, आपको काफी चीजें समझ आ जाएंगी। अब देखो मैं आपको बताऊं तो यहां पे आप खड़े होगे, ठीक है, हम यहां पे खड़े होते हैं, यहां पे खड़े होते हैं, धरती हमें इस तरफ खींचती है। अगर हम किसी चीज को उठाना चाहते हैं ना, मान लीजिए कोई यहाँ पे वस्तु पड़ी है, कोई चीज पड़ी है, चाहे आप कोई भी चीज इस तरह से लगा लो। अब मेरे भाई इसने खींचना है धरती ने अपनी तरफ चीज को, चीज को जब खींचेगी ना तो वो यहां से खींचती है किसी एक पॉइंट से, हम ये मानते हैं पूरी बॉडी को खींच रही है, हम मानते हैं किसी एक पर्टिकुलर सेंटर है उसका जहां से वो सपोज किया जा सकता है कि उसका सारा वेट एक्ट कर रहा है। हम अगर इसके ऑपोजिट, इसके बिल्कुल ऑपोजिट फोर्स लगा दें तब हम चीज को ऊपर उठा सकते हैं। हम इस तरह से नहीं उठाते मेरे भाई, हम यहां पर नहीं हैं, हमेशा याद रखना। हमारे दिमाग में पता है क्या आता है कि हम ऐसे रह रहे हैं, हमारी धरती ऐसे है और हम रह रहे हैं ऐसे, ऐसे, ऐसे नहीं है। याद कर लीजिए इसको हमेशा, हम ऐसे नहीं हैं, हम इस तरह से नहीं, हम इस तरह से चीज को उठाते हैं। जब मतलब डिफरेंस है, there is lot of difference. मैं अगर मैं मान लीजिए एक और बना लेता हूं इसका, तो मैं यहां पे रख लेता हूं इसको, ओके, चेंज कर लेते हैं थोड़ा सिचुएशन, मैं इसको इस तरह से कर देता हूं, देखो इस तरह से कर दिया, और हमारे पास ये वाला पॉइंट जो है इसको भी ऊपर थोड़ा कर लेते हैं। ये देखिए, ये है हमारी सोच, ये हम सोचते हैं इस तरह से, ऐसा नहीं है एक्चुअल में, एक्चुअल जिंदगी ऐसी चल रही है। तो हम फोर्स लगाते हैं तो ये जो पॉइंट है जिसपे हम सोचते हैं कि पूरा वेट एक्ट कर रहा है, उसको कहते हैं centre of gravity. Centre of gravity, बात समझ रहे हो? चीज को तो पूरे को खींच रहा है धरती, ये नहीं है किसी पॉइंट पे मैं कहूं कि मान लीजिए मेरे पास कुछ ये चीज पड़ी है, मान लीजिए कि ये टेबल पड़ा है, ठीक है, अब इसको ये थोड़ा ना कि इसी पॉइंट से मैं एक और चीज नोट करना, मैंने इसी पॉइंट से क्यों पकड़ा इसको, इसी पॉइंट से क्यों पकड़ा, बीच में सेंटर में से। अगर मैं इसको यहां से भी तो पकड़ सकता था, लेकिन एक चीज नोट करना, जैसे ही यहां से पकड़ता हूं ये टेढ़ा हो गया। अब इस ये देखें फिर अब center of gravity ये बन रही है इस टाइम इसकी।
जहां से हम बैलेंस करके उठा सकें किसी चीज को धरती से, और ये घूमे ना, ठीक है, घूमे ना। एक बार तो घूम गया मान लिया, उसके बाद ये बैलेंस है, तो अब ये इस टाइम इसकी center of gravity हम यहां बना सकते हैं। तो हमारी बॉडी की शेप के अकॉर्डिंग, साइज के अकॉर्डिंग उसका center of gravity होता है, ठीक है। उसकी पोजीशन, साइज कैसा है, उसके अकॉर्डिंग हमारा center of gravity होता है। बात को समझ आई कि नहीं समझे? अब मैं आपको एक और चीज बताता हूं। यहां पे देखेंगे हम, मान लीजिए कि ये इस तरह से पेन है, पेन का पोजीशन इस तरह से है, तो center of gravity इसका यहां पे आएगा। देखिए मैं यहां पे बैलेंस कर सकता हूं इसको आराम से, ठीक है, इसको बैलेंस किया जा सकता है, तो ये बैलेंस कर दिया, तो ये इसका center of gravity है। अगर मैं इसको इस तरह से पोजीशन करता हूं तो ये देखिए अब वर्टिकल पोजीशन है, तो अब center of gravity चेंज हो गया। हालांकि मैं इसको अभी बैलेंस नहीं कर पा रहा, ठीक है, लेकिन ये बैलेंस अगर करना चाहें, यहां इसको सेंटर में से थ्रेड डाल के ऐसे पकड़ लें तो लटक जाएगा भाई आराम से, इसको उठाया जा सकता है। तो ये center of gravity होता है। हमारी सोच बस यहां से यहां लानी है हमने, और कोई काम नहीं है हमारा। जिस दिन हमें ये समझ आ गया कि ये हमने बकेट उठाई है, जब हमने इस तरह से किसी चीज को उठाया, आपके दिमाग की गियर्स जो हैं वो gear institute घुमा देगा। तो आपके गियर्स घूमने चाहिए। जब हमारी सोच बदलेगी तो हमारी पढ़ाई का नजरिया बदल जाएगा। बात थोड़ी सी समझ आई, थोड़ी समझ आई। अब देखेंगे तो हम अगर कोई भी मान लीजिए क्रेन वगैरह देखते हैं ना, इस तरह से कोई चीज उठाते हैं, तो एक चीज नोट करना हमेशा, इस तरह से क्रेन किसी भी चीज को उठाएगी तो आप एक चीज नोट करना, यहां से इसने बांधा और यहां से बांधा, लेकिन इसका पॉइंट देखो, ये पॉइंट सामने से देखें तो center of gravity आ गया इसका। इसने center of gravity से उठाया है इसको, हालांकि यहां से रस्सी डाली, रस्सी यहां डाली, दोनों को जोड़कर यहां सेंटर पॉइंट देखें तो हमारा एक्चुअल हम यहां से उठा रहे हैं। बस दो इसलिए डाली ताकि मोमेंट की बैलेंसिंग भी हो सके, मोमेंट की बैलेंसिंग हो सके, नहीं तो गलती से भी हम इधर उधर हल्का सा भी इधर उधर कर देंगे, एग्जैक्ट हमें मुश्किल है इसका सीजी फाइंड आउट करना। एक क्रेन ऑपरेटर के लिए सीजी कैसे फाइंड आउट करे बेचारा, अगर कहीं से हैवी हुआ कहीं से हल्का हुआ तो center of gravity तो हिलेगी। एग्जैक्ट हम इससे मान लीजिए कि आपको हुआ कि नहीं इसकी तो center of gravity जो है वहां से उठाओ इसको, आपने एग्जैक्ट उस पॉइंट से उठाने की बजाय हल्का सा भी इधर कर दिया ना भाई, ये उल्टा हो जाएगा और नीचे कोई बंदा खड़ा हुआ तो एक्सीडेंट हो जाएगा। बात समझ आ रही है? समझ आ रही है थोड़ी सी बात को समझना, ना कि रट्टा मारना है। रट्टा मारने का काम नहीं है हमारा। कोई भी चीज उठाओ, ये देखो इतना बड़ा ब्लॉक उठा रखा है, और ब्लॉक उठाने के लिए अगेन मैं क्या कह रहा हूं, अगेन हमारे पास ये देखो सेंटर पॉइंट चला जाएगा इसका, क्योंकि एंड से इसने रस्सियां लगाई और सेंटर में से उठाया।
और आप भी ऐसे अभी कोई चीज, कोई भी चीज उठा के देख लो, आपको पता लगेगा आप उसके सीजी से उठाते हो और इस खोपड़ी को नहीं पता कि ऐसा हो रहा है। इस खोपड़ी को ना पता नहीं क्या है, सीजी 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 सीजी, ये सीजी सीजी क्या है, ये सीजी कुछ भी नहीं है। सारा दिन उठाते हो ऐसी चीजों को, बैलेंस कर करके उठाते हो ताकि घूम ना जाए। और भाई ये खतरनाक बहुत होता है। आपको लगता हो कि सर इसमें क्या खतरा है, इसमें क्या है, सीजी तो फाइंड आउट करना है, सीजी ना अगर मैं नहीं पढ़ा, आप आपको कहते हो सर क्या हो गया, लेक्चर नहीं लगाया, फिर क्या हो गया, सीजी वाला चैप्टर ही छोड़ा है, क्या हो गया, पांच नंबर नहीं आएंगे। पांच नंबर का सवाल नहीं है, पांच लोगों की जान का सवाल होता है बेटा, पांच लोगों की जान का सवाल सवाल होता है। मैं आपको अभी बताता हूं किस तरह से मैं आपको बता रहा हूं। ये देखिए, अभी अभी आप नोट करना, ये देखो यहां पे आएगा तो ये नेक्स्ट आ जाता है। ये देखिए center of gravity सही ना पता करें और आपका फेलियर आ जाए तो ये देखो जान जाती है लोगों की, सीजी सही ना पता होने के कारण। ये सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूं आपको, कोई फॉर्मूला नहीं बता रहा इसमें अभी, अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूं कि आपके हाथ में लोगों की जान है, जिसको आप पांच नंबर समझते हो ना, पांच नंबर समझते हो कि पांच नंबर है वो, वो पांच नंबर नहीं है, वो कहीं की जान होती है। ये देखो कोई भी क्रेन ऑपरेटर उठाता है तो उसको सीजी से नीचे भाई काम कर ले सकते लोग। अगर गलती से सीजी गलत हुआ, घूमता है वो और वो गया, वो गया, सीजी गलत और लोग गए। और ये होता है इंडस्ट्री में कई बार, ये देखो ये हो सकता है ऐसा। तो भाई सीजी सीजी नहीं है, बहुत खतरनाक चीज है। तो ये देखो, ठीक है, ये तो चलो हैवी वेट, ज्यादा ही वेट उठा लिया उसने, ठीक है, क्रेन ही उल्टा हो गया, तो क्रेन ही उल्टा हो गया। तो सीजी ये होता है, बात थोड़ी सी समझ आई, ठीक है। अब देखिए हम इसमें थोड़ा सा डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें, डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें, क्योंकि डेफिनेशन भी बच्चों को चाहिए होती है, ठीक है। तो डेफिनेशन लिख लीजिए, द center of gravity क्या है, ऑफ अ बॉडी और अ सिस्टम, बॉडी का या सिस्टम का, of particle rigidly connected together, जो एक दूसरे के कनेक्टेड हो, is that point through which, वो पॉइंट है जिसके द्वारा line of action of weight of the body always passes from all the position of the body. तो क्या कहता है कि वो पॉइंट है जहां से क्या है, वेट जो है वो पासेस पासेस करता है, वहां से निकलता है, ऑलवेज पास करता है, ठीक है, weight of the body passes through, तो वहां से। तो इसको और भी लिख सकते हैं, centre of gravity is a point of body through which the resultant of the weights of all the particle of the body acts. तो सारे मास अलग अलग होके एक रिजल्टेंट बनाते हैं, रिजल्टेंट बनाते हैं, उसके रिजल्टेंट से हमें क्या मिलता है, उसका सीजी मिलता है, सीजी मिलता है। इस रिजल्टेंट का क्या मतलब हुआ, रिजल्टेंट का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए यहाँ पे एक बॉडी है इस तरह से, यहाँ पे बॉडी है कोई, और इसका मास तो बेटा हर जगह है, मास तो कहाँ नहीं है, मास तो यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है। इन सब का रिजल्टेंट जो निकलेगा, रिजल्टेंट निकलेगा कहीं ना कहीं तो बैलेंस होगा वो, तो ये रिजल्टेंट निकल गया और यहीं से उल्टा फोर्स लगा के हम इसको उठा लेते हैं, तो ये होता है center of gravity. ठीक है, आई होप कि ये चीज आपको समझ आ गई होगी। अभी ये सिर्फ इंट्रोडक्शन हो रही है। ओके, ये पूरा कोर्स जो है वो है अप्लाइड मैकेनिक्स का, और ये तैयारी मैं करवा रहा हूँ SSC JE की। अगर आप SSC JE की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप App Download कर लीजिए और कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, उसमें हम सब कुछ करेंगे। इसके बाद सीजी के फॉर्मूलाज, न्यूमेरिकल सब कुछ करेंगे। Thank you so much, next video में फिर से मिलते हैं।